Hello guys, welcome to the YouTube channel of teams for win. और अभी हम जिस मैच के बारे में बात करने वाले हैं वो है आज रात का होने जाने वाला WNCL का मैच, जो कि फिर से होने जा रहा है न्यू साउथ वेल्स वुमेन और विक्टोरिया वुमेन के बीच में। तो महज दो दिन पहले ही इन दोनों टीमों के बीच में मैच हो चुका है। बहुत ही बड़ा वाला एक वीडियो हमने बनाया था, सारी चीज़ें छोटी से शुरू करके बड़ी सारी चीज़ें हमने कवर करी थी। बहुत लोगों ने उस वीडियो को देखा भी था, अपने हिसाब से टीम्स बनाई थी और बहुत ही बढ़िया करा था। मिनी जीएल तो जीते ही हैं, ग्रैंड लीग में भी क्लोज आए हैं। मैं खुद भी मैंने मतलब लगभग पचास बार मैंने कहा होगा कि ग्रैंड लीग ट्राई करो, ग्रैंड लीग ट्राई करो, तो वैसा ही हुआ था, ठीक है। तो इन दोनों टीमों के बीच फिर से मैच होने जा रहा है। तो अभी तो आपको पता चल ही गया होगा कि दोनों टीमों में क्या-क्या हैं, कौन-कौन से स्ट्रेंथ्स हैं, वीकनेस हैं। तो मैं फिर से वही लंबा वाला वीडियो नहीं बनाऊंगा, ठीक है, उसके हाफ से भी छोटा लेंथ का वीडियो बनाऊंगा यहाँ पे। और जो जो चीज़ें नए हो सकते हैं, जो जो चीज़ें हो सकता है कि आज के मैच में आपके लिए कुछ अलग हो, उन्हीं के बारे में बातें करेंगे। फिर से जो जो चीज़ हम पहले वीडियो में बता चुके हैं वो रिपीट मैं नहीं कर रहा। अगर आपको जानना है कि क्या-क्या डिटेल है, पिन टू द पॉइंट जो है, आ, सारी चीज़ें जो अगर आपको जाननी है तो आप लास्ट वीडियो देख सकते हैं, आपको मिल ही जाएगा। अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे हमारे चैनल पे नीचे तो आपको मिल जाएगा, तो वो वीडियो देख लेना। तो आ जाते हैं जो नए हैं चीज़ें उनके बारे में बातें करने के लिए। तो अभी जो है विक्टोरिया आखिरी मैच जीतने के बाद अभी वो तीन दो से आगे हो चुके हैं। ये फिक्सचर हमेशा ही कॉम्पिटिटिव रहा है, जहाँ पर बातें नहीं करेंगे ज़्यादा। एलिस विलानी ने पिछले मतलब दो साल के बाद एक पहला शतक लगाया है और मुझे लगता है अभी की जो न्यू साउथ वेल्स वुमेन की टीम है ना, ये मतलब बहुत सारे बैट्समैनों के रिकॉर्ड्स जो है तोड़ेंगी, तोड़वा देंगे, क्योंकि मतलब कोई क्वालिटी मुझे नज़र नहीं आ रही है। पिछले सीज़न तक तो एक अलग लेवल पे उनकी बॉलिंग चल रही थी और इस सीज़न में जिस लेवल पे आ गिरी है, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि इनकी बॉलिंग बुरी है, ठीक है, लेकिन एक्सपीरियंस की कमी है। ऐसे बड़े बड़े प्लेयर्स के सामने अगर इनकी बॉलिंग आ गई तो तो शामत आने वाली ही थी, जो हमने प्रेडिक्ट भी करा था और वही हुआ। आ, यहाँ पे देखिए हिस्ट्री तो यही रहा है कि ये फिक्सचर लो स्कोरिंग रहा है। न्यू साउथ वेल्स की बैटिंग यहाँ पे अच्छी होती है, अगर किसी टीम की बैटिंग अच्छी हुई है तो वो न्यू साउथ वेल्स की टीम ही रही है। Victoria as a batting side उतना अच्छा कभी भी नहीं कर पाई है और पिछले मैच में भी न्यू साउथ वेल्स का बैटिंग जो है अच्छा रहा था। जो जो प्लेयर्स के हमने बातें करी थे उनमें से ही प्लेयर्स के परफॉर्मेंसेस आपको देखने को मिले थे। लेकिन क्या हुआ है कि न्यू साउथ वेल्स की बॉलिंग में बहुत चेंजेस आए हैं, बहुत ज़्यादा चेंजेस आए हैं, ठीक है। इसके वजह से इस सीज़न में मैंने आपको पहले ही बताया था कि बहुत सारे इनएक्सपीरियंस्ड बॉलर को लेकर उनको आना पड़ रहा है और वही रिफ्लेक्शन आप लोगों को देखने को मिला था जो लास्ट मैच हुआ था वहाँ पे। जो परफॉर्मर्स आखिरी मैच में आए थे वो मैं आपको रिमाइंड करवा दूँ। न्यू साउथ वेल्स ने बना था टू फोर्टी वन, जो बुरा स्कोर नहीं था। रिसल हेनेस, बहुत लोग इनको ड्रॉप कर रहे थे लेकिन हमारे लिए मस्ट have थे। एशली गार्डनर, मैंने कहा था कि ये ये टूर्नामेंट में ड्रॉपेबल प्लेयर ये नहीं है, तो हमारे टीम में ये भी थे। टेनमन और तालिया विल्सन के बीच में मैं थोड़ा सा कंफ्यूज था, लेकिन त्रेनामन ने आपने नोटिस करी होगी कि लास्ट दो ही मैच में इन्होंने रन बनाया है, 52, 53, काफ़ी आइडेंटिकल स्कोर्स भी हैं। बॉलिंग से वारे हैं मेजोरिटी ऑफ द लोग जो है जितने भी टेलीग्राम चैनल्स वगैरह हैं इन इनको भी ड्रॉप करा था, लेकिन इनके बारे में हमने कहा था कि ये हिट और मिस रही है रहती हैं हमेशा ही बॉलिंग से, और पिछले मैच में हिट हुई है, तो अगर अगला मैच वो फ्लॉप हो जाती है तो आप इनसे ज़्यादा कुछ मतलब बातें नहीं कर सकते, क्योंकि इनका ही ऐसा ही चलता है जो हमने उस वीडियो में बताया था। सोफी मोलिन्यू जो पिछले मैच की हाईएस्ट पॉइंट स्कोरर थी, मतलब क्या नहीं किया था इन्होंने, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करा था, बॉलिंग भी अच्छी करी थी, आ, लेकिन इतना ज़्यादा हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था इनसे, ठीक है। आ, चार विकेट बहुत ज़्यादा होता है और दो मेडन वो भी लिमिटेड ओवर क्रिकेट में। उसके बाद गार्थ और मॉली स्ट्रानो हमारे लिए एक अच्छी पिक थी, उन्होंने भी काम करा था, लेकिन ज़्यादा मौके उनको नहीं मिले थे और शायद क्रेडिट की इशू की वजह से बहुत लोग इनको पिक भी नहीं कर पा रहे थे और ऐसा कोई परफॉर्मेंस उनका नहीं था, क्योंकि सारे के सारे परफॉर्मर्स परफॉर्मेंस जो हैं वो अन्य प्लेयर्स ने कर दिए थे। विक्टोरिया बहुत ही ज़्यादा आराम से उन्होंने चेस कर लिया था, मतलब जिन्होंने भी बैटिंग करी सबने रन बनाए। ओपनिंग करने आई थी मोलिन्यू, इन्होंने भी रन बनाए विरानी के साथ, विरानी ने तो धागा ही खोल दिया। नंबर तीन पर लैनिंग आई, इन्होंने भी रन बनाए। विकेट टेकर से सिर्फ एशली गार्डनर और लॉरेंस स्मिथ जो आठ क्रेडिट में सबसे अच्छी बॉलर लग रही थी हमें, हमने बताया भी हुआ था उस वीडियो में कि इनके रिकॉर्ड्स वगैरह अच्छे हैं हिट में, उन्होंने एक विकेट भी लिया था। तो यही है, ठीक है, बहुत ज़्यादा कुछ बताने के लिए अभी नहीं है, क्योंकि अगर मैं फिर से हिस्ट्री बताने पे आ गया तो उससे ज़्यादा रेलिवेंट आपको मिलेगा नहीं कुछ चीज़ें, क्योंकि हिस्ट्री में जो चीज़ें हैं वो इस बार नहीं होने होने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि बॉलिंग जो है बहुत ज़्यादा ख़राब नज़र आ रही है न्यू साउथ वेल्स की, जो मैं बार बार कह रहा हूँ। मैं इस वीडियो में बताने की यही कोशिश कर रहा हूँ कि आप अलग क्या कर सकते हैं और क्या क्या चांसेस हैं न्यू साउथ वेल्स का, अगर आपको कुछ देखना है तो। हेड टू मैच की परफॉर्मेंस में रिचल हेनेस अभी भी बरकरार है, उनका जगह चार में से तीन मैच में उन्होंने फिफ्टी प्लस स्कोर बनाया है, एक में थर्टी प्लस स्कोर उनका था, सेवेंटी सिक्स का औसत है। एलिसा हीली इनके भी अच्छे एवरेजेस हैं, लेकिन पिछले मैच पर ये ज़्यादा रन नहीं बना पाई थी, बुरा भी नहीं खेली थी, स्टार्ट अच्छा लिया था, इक्कीस रन बनाए थे। लेकिन एक चीज़ जो मैंने ऑब्जर्व करा है, ना सिर्फ इस टूर्नामेंट में, मैंने कुछ चीज़ें मतलब वुमेंस जो बीबीएल होता है वहाँ पर भी देखा है कि इनको थोड़ा सा इशू है सोफी मोलिन्यू के अगेंस्ट में, ठीक है। जिस मैच में उन्होंने रन भी बनाया हुआ था ना इस फिक्चर में, वहाँ पर भी वो सोफी मोलिन्यू के अगेंस्ट में ही रन हुई, आउट हुई थी। आखिरी मैच पर भी सोफी मोलिन्यू के अगेंस्ट में ही आउट हुई हैं। ऐसी बात नहीं है कि सोफी मोलिन्यू सामने आ गई तो वो रन नहीं बना पाएंगे, रन बनाती हैं, लेकिन आउट हुई हैं काफ़ी बार सोफी मोलिन्यू के सामने। और क्योंकि सोफी मोलिन्यू समझ लीजिए ओपनिंग स्पेल पर ही आ जाती हैं, आ, कम से कम चार पाँच ओवर का बॉलिंग तो वो पहले दस पंद्रह ओवर में करवा लेती हैं, तो वहाँ पे विकेट अगर निकल जाते हैं तो उसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो इस यही बात है, पिछले मैच में यही हुआ था। विक्टोरिया के होकर विलानी जो हमेशा ही मैंने कहा था हिट और मिस रहती हैं ग्राउंड पे भी और इस फिक्चर में भी, पिछले मैच में तो क्या ही कमाल की हिट रही थी वो।
और बॉलिंग में से सिर्फ मौली स्त्रानो ही हमारे लिए हिस्टोरिकली पिक थे, उन्होंने एक विकेट भी निकाला था, हालांकि हालांकि बहुत ज़्यादा इफेक्ट इनका नहीं आया था। ग्राउंड में भी हम बातें कर चुके हैं। जो देखने वाली बात है कि बैटिंग फर्स्ट में विक्टोरिया की तरफ से कौन-कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि पिछले मैच में तो चलिए चेस किया था उन्होंने। मैं अभी भी कहूँगा कि न्यू साउथ वेल्स हो सकता है बॉलिंग से जो है उनका थोड़ा बहुत हल्का हुआ हो, लेकिन बैटिंग से अभी भी उनके पास अच्छे खासे प्लेयर्स हैं, ठीक है। एलिसा हीली किस लेवल की प्लेयर हैं ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। अभी जो है क्रेडिट इशू के वजह से काफ़ी लोग इनको इग्नोर कर रहे हैं, कर सकते हैं, बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि उनके बदले में अगर आप उनको लेते हैं तो उनके बदले में आप जिसको छोड़ेंगे तो वो भी कोई बड़ी प्लेयर ही होंगी। लेकिन ये एक बात है, ठीक है, एलिसा हीली के रिकॉर्ड्स यहाँ पर काफ़ी अच्छे हैं और अगर आज के मैच में न्यू साउथ वेल्स वुमेन को कुछ भी पॉजिटिव करना है ना तो उनको बैटिंग से करना होगा, ये आप पकड़ के चलो, ठीक है। अगर वो बैटिंग से 280 300 के बीच में स्कोर नहीं बना पाती हैं, जो काफ़ी बड़ा स्कोर है मुझे पता है, लेकिन अगर नहीं बना पाती हैं तो मुझे नहीं लगता कि आज के मैच में भी कोई भी चांस है न्यू साउथ वेल्स वुमेन की टीम के पास। तो ऐसे कौन-कौन से बैट्समैन होंगे जिनके ऊपर आप भरोसा दिखा सकते हो, वो मैं आगे आपको बताता हूँ। इस ग्राउंड पे जो रिकॉर्ड्स हैं, अगर मैं हिस्ट्री की बात करूँ तो बैटिंग फर्स्ट में मेग लैनिंग, एना सदरलैंड, अच्छा एना सदरलैंड पिछले मैच में खेली थी लेकिन उनको बॉलिंग नहीं दी गई थी। मुझे नहीं पता कि इनको बॉलिंग आज के मैच में दी जाएगी भी या नहीं। वैसे भी बॉलिंग सेक्शन में है तो ज़्यादा इश्यूज़ नहीं है, लेकिन ये अगर बॉलिंग करवा लेती ना तो काफ़ी अच्छी पिक हो सकती थी कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए भी, लेकिन क्योंकि उनको बॉलिंग नहीं दी गई है और मतलब इतना स्ट्रॉन्ग बैटिंग लाइनअप नज़र आ रहा है विक्टोरिया का, या फिर आप कह सकते हैं इतना बुरा बॉलिंग नज़र आ रहा है न्यू साउथ वेल्स का, हो सकता है इनके पास प्रॉपरली बैटिंग भी ना आए, तो कोई काम पे तो आई नहीं थी पिछले मैच पर, सिर्फ कैच ही कैच वगैरह ही पकड़ा होगा शायद, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो बैटिंग फर्स्ट में आप देख सकते हैं कि मेग लैनिंग ने यहाँ पर एक शतक लगाया हुआ है, ठीक है, पिछले मैच में भी अच्छे टच पर नजर आई थी, साथ में एना सदरलैंड और नीचे से स्त्रानो फाल्तुम जब इनको मौके मिले हैं, और बॉलिंग से तो ये खुश रहती हैं। मोलिन्यू जितना हमने ऑब्जर्व करा था कि मोलिन्यू एक हाईली इनकंसिस्टेंट प्लेयर रहती हैं इस ग्राउंड पे, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई बैटिंग से रन नहीं, यहाँ पर एक विकेट, उसके बाद यहाँ पर एक विकेट, फिर से बैटिंग से कोई रन नहीं। मौली स्त्रानो और निकोल फाल्टुम जब इनको मौके मिलते हैं, इन्होंने कंसिस्टेंटली परफॉर्म करा हुआ है, लेकिन इनके पास प्रॉपर बैटिंग आनी भी चाहिए, मतलब उसके लिए कोई बॉलर भी होना चाहिए सामने वाली टीम में जो विकेट वगैरह निकाले। उसके बाद हमने वारेहम के बारे में बताया हुआ था, आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई नाम नहीं, यहाँ पर जैसे ही नाम आया 3 विकेट के साथ नाम आया है। आ, ये है सेकेंड लास्ट सीजन के मैचेस, और अगर पिछले सीजन के मैचेस की हम बात करें तो आप देख सकते हैं बैटिंग फर्स्ट में एक तो विलानी और लैनिंग में से किसी का बड़ा स्कोर है ही, और ये एक मैच था, आप नोटिस करो 47 रन 2 विकेट, मतलब जिस दिन उन्होंने करा है उस दिन बंचेस में सब कुछ अकेले ही कर लिया है, ठीक है। तो ये एक मैच था जहाँ पर उन्होंने सब कुछ करा था। साथ में वारेहम फिर से आप नोटिस करिए जब भी आई हैं उन्होंने मतलब 3 से ज़्यादा कम तो उनके बातें हैं नहीं, और साथ में सदरलैंड बॉलिंग तो नहीं दी गई थी उनको, नहीं तो बहुत ही अच्छी पिक हो सकती थी कैप्टनसी के लिए। और मैंने उस मैच में जब आखिरी मैच का जो वीडियो था वहाँ पर मैंने बताया भी हुआ था कि सदरलैंड एक सेफ पिक हो सकती है कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। अलग बात है कि उनको बॉलिंग नहीं दी गई थी, बैटिंग नहीं मिला था, तो यही बात है कि उनका कोई खास रोल आया नहीं था कैप्टनसी के लिए। और अगला जो मैच है मोलिन्यू, यहाँ पर भी आपको दो विकेट दिख जाएंगी, लेकिन बैटिंग से कुछ नहीं। मतलब देखिए कंट्रीब्यूशंस तो हैं, ठीक है, लेकिन क्या है कि इनका क्रेडिट है साढ़े नौ। अगर पिछले मैच की तरह पिछले मैच की तरह ज़रूरत नहीं, अगर सेवेंटी एट्टी पॉइंट्स के आसपास नहीं देती हैं तो उतना रोल आएगा नहीं इनका कोई, ठीक है। और जैसा कि आप देख सकते हैं इस ग्राउंड पे ये थोड़ी सी इनकंसिस्टेंट रही है। जिस दिन चली हैं उस दिन आप देखेंगे कि बैटिंग बॉलिंग हर तरफ से इनका परफॉर्मेंस है, नहीं तो है हमेशा ही परफॉर्मेंसेज हैं, लेकिन जितना मैंने इनका ऑब्जर्व करा है पिछले सीज़न से या उससे पहले वाले सीज़नों से कि ये जितना कंसिस्टेंट बॉलिंग से होती है ना, उतना कंसिस्टेंट बैटिंग से नहीं होती हैं। आपने नोटिस करा होगा आखिरी मैच पर भी उन्होंने चार विकेट निकाले थे, बैटिंग से बुरा कुछ नहीं करा था, और हो सकता है आज भी आ, अच्छा ही करे बैटिंग से, क्योंकि सामने वाली टीम की बॉलिंग अच्छी नहीं है। लेकिन ये जो डेटा है, मतलब ये बैटिंग से इनकंसिस्टेंसी का जो मामला है, ये हो सकता है आने वाले दिनों में आपके काम पे आ जाए। आ, इसी मैच पे आएगा ये कोई ज़रूरी बात नहीं है। आ, तो मोलिनो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बॉलिंग से है स्त्रानो के साथ, और सदरलैंड वारेहम, वारेहम का यही है, वारेहम आप देख सकते हैं कंसिस्टेंटली विकेट हो सकता है लेती हैं, या फिर एक आध विकेट अगर नहीं भी ले, लेकिन जिस दिन उनका दिन आता है ना उस दिन वो बंचेस में विकेट लेके जाती हैं। और सबसे जो प्लस पॉइंट वारेहम का है वो है कि वो बैटिंग कर सकती हैं, हालांकि ज़रूरत शायद नहीं पड़ेगी हो सकता है इस मैच में, लेकिन आने वाले दिनों में ये चीज़ आपके काम पे आ सकता है। और ये जो आखिरी मैच इस इन दोनों टीमों के बीच में ही हुआ था जो हमने ऊपर देखा। तो यहाँ पर ज़्यादा बातें नहीं करेंगे आ, क्योंकि सब चीज़ें बताई हुई हैं हमने पहले भी। न्यू साउथ वेल्स की टीम में बात करें कि क्या क्या हो सकता है, क्या क्या अलग हो सकता है उनके टीम में, तो देखिए Rachel Haynes, Ashleigh Gardner, Rachel Trenaman, ये तीनों ने रन बनाया था पिछले मैच पे। सभी के टीम में ये होंगे, आप ये लिख के ले लो। एशली एलिसा हीली को हो सकता है कुछ लोग लेंगे, कुछ लोग क्रेडिट की वजह से छोड़ेंगे, नहीं तो ये छोड़ने वाली प्लेयर तो है नहीं। आ, तो अगर न्यू साउथ वेल्स को कुछ करना है, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, उनको बैटिंग से कुछ करना पड़ेगा, तो ये तीन तो हैं ही। इसके सिवाय एलिसा हीली, ये चार जो प्लेयर्स हैं ना, इनको कोई ना कोई बड़ा इनिंग्स, इनमें से चार, इन चारों में से किसी को तो बड़ा इनिंग्स खेलना ही पड़ेगा अगर एक बड़ा टोटल स्कोरबोर्ड पे लगाना है तो। और ये चीज़ आप कहाँ पे काम पे लगाएंगे? आप काम पे लगाएंगे बड़ी लीग में। बड़ी लीग में आ, अगर आप जब खेल रहे हो, मैंने आपको दिखाया है कि इस फिक्सचर में हिस्ट्री है कि न्यू साउथ वेल्स की तरफ से दोनों ओपनर जब एक साथ चली हैं तब उन्होंने यहाँ पर जीत हासिल करा हुआ है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो पहला मैच था जहाँ पर हेनेस और हीली, और इससे पहले भी एक जो मैच था, बिल्कुल पहला मैच 2015 वाला जो मैच था मैंने आखिरी वीडियो में दिखाया था। अभी तो चलिए रिसेंट मैचेस में से वो आता नहीं है इसलिए हटा दिया है मैंने। तो उस मैच में भी हमने देखा था कि रेचल हेनेस और एलिसा हीली दोनों जब एक साथ चली हैं तो न्यू साउथ वेल्स ने एज ए बैटिंग साइड अच्छा परफॉर्मेंस करा है, ठीक है। तो फिर से मैं वही बातें करूंगा कि अगर इनको बैटिंग में इन दोनों, ये दोनों एक साथ चल जाती है बैटिंग से तो हो सकता है क्योंकि कुछ अच्छा हो। पिछले मैच में भी उन्होंने अच्छा स्टार्ट लिया था, एलिसा हेली आउट हो गई थी स्टार्ट लेकर, लेकिन अगर ये स्टार्ट वो पचास साठ रन तक ले जाती हैं तो एक अच्छा स्टार्ट मिलेगा न्यू साउथ वेल्स की टीम को, और तब जाके ये बड़ा स्कोर भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे टीम में, छोटी लीग में मैं नहीं कह रहा, बड़ी लीग के लिए कह रहा हूँ। तो छोटी लीग में क्या है कि सारे के सारे जो जनता है और शायद आप भी सिलेक्शन परसेंटेज के साथ ही जाएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पेस आपके पास नहीं होगा कि आप कुछ एक्सपेरिमेंट करें इस मैचेस में, और स्पेशली क्योंकि न्यू साउथ वेल्स की टीम की बॉलिंग जो है बिल्कुल भी अप टू द मार्क नहीं है, तो इसीलिए एक पोजीशन आपके लिए वैसे ही खाली हो जा रहा है कि आप कुछ एक्सपेरिमेंट कर सकें। बड़ी लीग में कह रहा हूँ, मिनिमम दो टीम में इन दोनों ओपनरों को कैप्टन वाइस कैप्टन बना के छोड़ देना, ठीक है। और उसके बाद नीचे वाले बैट्समैन में से एशली गार्डनर तो आपके लिए वैसे भी होंगी, और उसके बाद रेशल त्रेनामैन, अच्छा लीसा ग्रिफिथ पिछले मैच में नहीं खेली थी, लेकिन मुझे लगता है कि लीसा ग्रिफिथ का नंबर आना चाहिए। कम लॉरेंस शियाटल किसी काम पे नहीं आई थी और लीसा ग्रिफिथ आपको एक बैटिंग से भी कुशन दे सकती हैं, तो मेरा मानना यही है कि लॉरेंस शियाटल के जगह पर हो या फिर किसी के जगह पर हो, लीसा ग्रिफिथ को ला सकती है टीम, ये बैटिंग अच्छी खासी कर लेती हैं। और तालिया विल्सन का भी जगह है जहाँ पर टीम अगर चाहे तो कुछ कर सकती है, क्योंकि तालिया विल्सन को अगर आप कीपिंग के लिए ही रख रहे हो तो कीपिंग तो आप एलिसा हीली से भी करवा सकते हो। लीसा ग्रिफिथ को आप ला सकते हो तालिया विल्सन की जगह पर। क्या होगा कि जो बॉलिंग में वीकनेसेस हैं वहाँ पर एक एक्सपीरियंस चेहरा आपके सामने आ जाएगा और बैटिंग में भी थोड़ा बहुत कुशन दे देंगी लीसा ग्रिफिथ, इसीलिए तो कम से कम दो टीम में एलिसा हीली और Rachael Haynes captain vice captain या ऑल्टरनेट करके आप बना सकते हो। उसके बाद एशली गार्डनर, ये तो आपके ऑटोमेटिक चॉइस बन जाती हैं क्योंकि और कोई बेटर ऑप्शन नज़र नहीं आई है पिछले मैच पे, और हाईएस्ट पॉइंट स्कोरर थी ये टीम के होकर, ठीक है। बॉलिंग भी थोड़ा बहुत यही करवा रही हैं और बॉलिंग से अगर कोई मतलब एक्सपीरियंस्ड है इस पूरे टीम में तो वो एशली गार्डनर ही हैं। और उसके बाद रेशल त्रेनामैन और तालिया विल्सन अगर खेलती हैं तो तालिया विल्सन को पिछले मैच में प्रमोट किया गया था, उनको मौके दिए गए थे, हालांकि वो कुछ कर नहीं पाई थी, सामने बहुत बड़े बड़े बॉलर्स थे क्योंकि, तो देखना होगा कि आज के मैच में किस पोजीशन पे आते हैं। बाकी बहुत ज़्यादा कुछ मुझे नहीं लग रहा है कि आप यहाँ पे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। और विक्टोरिया वुमेन के होकर अगर बैटिंग फर्स्ट आ जाती है, ठीक है, तो मेग लैनिंग को आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो एज कैप्टन या वाइस कैप्टन। पिछले मैच में अच्छा टच उन्होंने दिखाया था, नंबर तीन पर आ जाएंगी, सिर्फ एक ही विकेट का फासला है बस। अगर वो जल्दी बैटिंग उनको मिल भी जाएगी कोई दिक्कत वाली बात वहाँ पे नहीं है। और बॉलिंग जिस लेवल की है, मेग लैनिंग एक जायंट है ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट में, आपको पता ही होगा कि इनके पास एबिलिटी है बड़े इनिंग्स खेलने का, और हमने देखा है कि बैटिंग फर्स्ट में इन्होंने इस एक इस ग्राउंड पे पहले शतक भी लगाया हुआ है, ठीक है। तो सारी चीज़ें इनके सपोर्ट में ही बातें कर रही हैं, तो डेफिनेटली इनको ट्राई ज़रूर करना as a captain vice captain. काफ़ी लोग बनाएंगे भी, मैं कह सकता हूँ कि स्मॉल लीग में भी आपको कोई ना कोई अपोनेंट ऐसा ज़रूर देखने को मिलेगा जो इनको शायद कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टन तो बनाए, तो ट्राई करना। और दूसरी जो प्लेयर है वो है एलिस पेरी, ठीक है।
एलिस पेरी को अभी भी लोग टीम में लेंगे। पिछले मैच में फ्लॉप नहीं हुई थी वो, उनको रोल ही कुछ नहीं मिला था, क्योंकि बैटिंग अगर नहीं मिले तो वो कहाँ से ही पॉइंट ले लेंगी। और बाकी बॉलिंग में तो सारे बॉलरों ने विकेट जो है ले लिया था उनके तरफ से, तो ज़रूरत नहीं पड़ी थी इनकी। तो एलिस पेरी और मेग लैनिंग दोनों ऐसे प्लेयर्स हैं जो येट टू परफॉर्म है। मेग लैनिंग ने परफॉर्म करा था, लेकिन अभी भी मैं जिस परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूँ, मतलब जिस जिस तरह का परफॉर्मेंस एलिस विलानी ने करा था पिछले मैच पर, उस तरह का परफॉर्मेंस अभी भी इनसे ड्यू है, जो ये कर सकती है, करने की एबिलिटी रखती हैं। तो स्मॉल लीग में ना अगर बैटिंग फर्स्ट कर रही है विक्टोरिया तो ये चीज़ आप कर सकते हो, क्योंकि मुझे फिर से लगता है कि अगर बैटिंग फर्स्ट कर रही है विक्टोरिया तो एक बहुत बड़ा टोटल आपको फिर से देखने को मिल सकता है, ठीक है। और बाकी मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा कुछ कहने के लिए है। सदरलैंड बॉलिंग करवाएंगी या नहीं मुझे अभी भी पता नहीं है, लेकिन अगर बैटिंग फर्स्ट आती है तो इनको भी रख लेना टीम में, क्योंकि वैसे भी आपके पास बॉलर सेक्शन में साढ़े आठ क्रेडिट में बहुत ज़्यादा कोई अच्छे ऑप्शंस नहीं है। जिन प्लेयर्स के ऊपर आप अगर चाहो तो स्मॉल लीग में रिस्क ले सकते हो। सोफी मोलिन्यू, मैं ये नहीं कह रहा कि सोफी मोलिन्यू पॉइंट नहीं देंगी और मतलब यूनिवर्सल कैप्टन वाइस कैप्टन भी हो सकती है आज के मैच पे, लेकिन मैं कहूँगा इनके ऊपर एक चांस ले सकते हो आप, अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो या फिर बिनिजियल वगैरह खेल रहे हो तो। क्यों मैं कह रहा हूँ, एक तो ऑलराउंडर सेक्शन में है जहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी कंपटीशन है, दूसरी बात ये क्रेडिट इनका साढ़े नौ है, और तीसरी बात है कि मेरा जो ऑब्जर्वेशन है सोफी मोलिन्यू का कि ये कभी भी इतनी कंसिस्टेंट तो परफॉर्मेंस नहीं करती। हाँ, जिस दिन करती हैं उस दिन आपने देख ही लिया आखिरी मैच में क्या उन्होंने करा था। तो फर्स्ट टीम जो बना रहे हो स्मॉल लीग में, वहाँ पर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, कैप्टन ही शायद बनाओगे आप, लेकिन दूसरी टीम में इनको इग्नोर कर लेना ये सोच के कि ये फ्लॉप नहीं होंगी, बल्कि बाकी जो ऑलराउंडर्स हैं, क्योंकि आप चार ही ऑलराउंडर्स मैक्सिमम ले सकते हैं, तो बाकी जो ऑलराउंडर्स हैं वो इनसे ज़्यादा पॉइंट देखे जाएंगी। सही है। आ, उसके बाद कीम गार्ड तो वैसे भी आपके लिए सही ऑप्शन ही है, आठ क्रेडिट में मिल जाएंगी, बॉलिंग भी कर देंगी, बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेती हैं। वारेहम दूसरी जो प्लेयर है, इनका भी सिलेक्शन परसेंटेज डिसेंट होगा, हो सकता है कुछ लोग इनको इग्नोर करें भी, लेकिन वारेहम का भी मैं कहूँगा कि अगर आप चाहो इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो, क्योंकि ये भी बॉलिंग से थोड़ी सी हिट और मिस टाइप है। आ, ये हिस्ट्री कह रहा है, ठीक है। स्पेशली अगर आप बड़ी लीग में जहाँ जहाँ पे न्यू साउथ वेल्स के सपोर्ट में टीम बना रहे हो ना, वहाँ पे वारेहम के ऊपर एक ट्राई ज़रूर करना, क्योंकि अगर वारेहम बंचेस में विकेट नहीं लेंगी तभी न्यू साउथ वेल्स का बैटिंग जो है अच्छा लगेगा, यही लॉजिक है। बाकी ये बैटिंग थोड़ी सी कर लेती हैं, लेकिन जैसा मैं बार बार कह रहा हूँ कि न्यू साउथ वेल्स की बॉलिंग जो है मुझे अप टू the mark नहीं नजर आ रही है। तो नीचे ये जो बैट्समैन है जैसे कि फाल्टू, मॉलिस्टानो, इनके भी रिकॉर्ड्स अच्छे हैं इस ग्राउंड पर मैंने बताया हुआ था, लेकिन इनके पास बैटिंग प्रॉपरली आनी भी चाहिए, यही बात है। आ, बाकी यहाँ पर खास कुछ बताने के लिए नहीं है। अच्छा, न्यू साउथ वेल्स की बॉलिंग बुरी है ये तो मैंने लगभग दस बार बता दिया है इस वीडियो में, लेकिन अगर ऐसा कोई आपको ऑप्शन चाहिए कि आउट ऑफ द बॉक्स, मतलब बिल्कुल हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन आउट ऑफ द बॉक्स आके उन्होंने कुछ कर दिया बॉलिंग से, तो वो कौन सी प्लेयर हो सकती हैं?
देखिए एशली गार्डनर एक ऑप्शन है, मैं इनको प्रॉपर बॉलर तो नहीं कहूँगा लेकिन एक्सपीरियंस्ड हैं, ठीक है। और पिछले सीजन में कुछ मैचों में उन्होंने बंचेस में विकेट लिया हुआ है, तो एशली गार्डनर मेरे लिए पहले प्रेफरेंस में आती हैं। चांसेस बहुत कम है, बहुत ही ज़्यादा कम है कि एशली गार्डनर आपको विक्टोरिया जैसी टीम जिनके पास इतने बड़े बड़े प्लेयर्स हैं उनके अगेंस्ट में बॉलिंग से कुछ करती हुए देखे, मतलब विकेट लेने की बात नहीं कर रहा मैं, बंचेस में विकेट लेने की बात कर रहा हूँ, बॉलिंग से डोमिनेट करने की बात कर रहा हूँ, वो कुछ करे तो इसके चांसेस काफ़ी कम है। लेकिन अगर है तो पहला नाम जो मेरे दिमाग में आ रहा है वो एशली गार्डनर ही है, और दूसरा नाम जो है वो है हैना डार्लिंगटन। हैना डार्लिंगटन पिछले मैच में कुछ भी नहीं कर पाई थी, बैटिंग भी से भी नहीं, बॉलिंग से भी नहीं, लेकिन ये रिसेंटली काफ़ी अच्छे फॉर्म पर रही है डोमेस्टिक सर्किट में। तो दूसरे नंबर पर जो मेरे प्रेफरेंस में आएंगी, अगर बॉलरों में से आपको किसी को देखना है और न्यू साउथ वेल्स वुमेन की तरफ से, जिसके चांसेस कम है, काफ़ी कम है, लेकिन बड़ी लीग में अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो वो होंगी हैना डार्लिंगटन। तीसरी जो प्लेयर होंगी वो है सैमी जो जॉनसन, ठीक है। मुझे नहीं लगता वन परसेंट भी प्लेयर होगा जो स्मॉल लीग में इनको रखेगा, मैं भी नहीं कहूँगा स्मॉल लीग में रखो, लेकिन इनके पास एबिलिटी है बॉलिंग से बहुत अच्छा कुछ करने का। क्वींसलैंड के होकर जब ये खेलती थी ओपनिंग बॉलिंग पे भी आती थी और बैटिंग थोड़ी बहुत कर लेती थी, बैटिंग की बात मैं छोड़ देता हूँ, लेकिन बॉलिंग से इनके पास भी एबिलिटी है अच्छा कुछ करने का। और अगर आप थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस की बात कर रहे हो ना, न्यू साउथ वेल्स की बॉलिंग लाइनअप पे मैं कह रहा हूँ, बार बार बॉलिंग की बात कर रहा हूँ, तो एशली गार्डनर के साथ आप सैमी जो जॉनसन को भी कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। तो ये तीन प्लेयर्स हैं बड़ी लीग में अगर कहीं से भी, मतलब देखिए हिस्ट्री तो है कि विक्टोरिया की बैटिंग अच्छी नहीं होती है, हालांकि करंट स्क्वाड में ऐसे कोई प्लेयर्स मुझे नहीं दिख रहे हैं जो हिस्ट्री को रिपीट करवा सकें, लेकिन हिस्ट्री है। तो अगर आपको बड़ी लीग में ट्राई करना है ऐसी कोई कॉम्बिनेशन जहां पर आप न्यू साउथ वेल्स की बॉलिंग का डोमिनेशन दिखाना चाहते हो, ये तीन मेरे दिमाग में पहले आ रहे हैं। इसके सिवाय हो सकता है कि आप साथ में सपोर्ट के लिए लॉरेंस स्मिथ को रख लें, स्टेला कैम्बेल को भी रख सकते, स्टेला कैम्बेल भी एक अच्छी ऑप्शन है, ये बीबीएल में भी अच्छा करके आई हैं, लेकिन पहले ये तीन हैं, उसके बाद आप स्टेला कैम्बेल वगैरह को सब सपोर्ट के लिए रखो, वो अलग बात है, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस की बात करें, आज डायरेक्टली आ जाते हैं यहाँ पे, तो गार्डनर ही होंगी न्यू साउथ वेल्स की तरफ से, किसी को लोग रखेंगे। उसके बाद एलिसा हीली या रेचल हेनेस, क्योंकि इन तीनों ने ही परफॉर्म करा था पिछले मैच पर, इसके सिवाय तो और किसी ने ही परफॉर्म नहीं करा था। हाँ, त्रिनामन ने बैटिंग से कुछ रन बनाए हैं, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन कोई बनाएगा नहीं, ये आप आपको ही पता है, मुझे ही पता है। विक्टोरिया की तरफ से मोलिन्यू यूनिवर्सल कैप्टन हो सकती हैं आज के मैच में, या फिर एलिस पेरी। एलिस पेरी का क्वालिटी क्या है, ये क्या कर सकती हैं, सबको पता है। तो ऐसा भी हो सकता है कि कुछ ओपोनेंट आपके ऐसे भी आ जाए, एलिस पेरी को कैप्टन बना के आए, तो इसके लिए भी तैयार रहना। और बैटिंग फर्स्ट में तो मैं ये सजेस्ट भी करूँगा कि आप ट्राई कर सकते हो एलिस पेरी को कैप्टन चॉइस। और उसके बाद विलानी और लैनिंग। और बॉलिंग में से अगर आपको रिस्की में से आपको देखना है तो मोलिस्टानो, वारेहम, वारेहम ऑफकोर्स कैप्टनसी मटेरियल है, ये मैंने आखिरी मैच वीडियो में बताया हुआ था, लेकिन हाँ हिट और मिस है, और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कैप्टनसी मटेरियल है। अगर आप बड़ी लीग खेल रहे हो तो जिस टीम में कैप्टन नहीं बना रहे हो उस टीम को इग्नोर ही करना बेटर होगा। और एना सदरलैंड अगर बॉलिंग मिल जाती है तब तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाती हैं, लेकिन अगर बॉलिंग नहीं भी मिलती है तब भी बैटिंग से कुछ कंट्रीब्यूट कर सकती है, लेकिन captain vice captain material of course नहीं रहेंगी तब।
तो ये रही सारी चीज़ें और सारी एनालिसिस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। मैंने बहुत ज़्यादा कुछ नया नहीं बताया है, ठीक है, छोटी छोटी चीज़ें ही बताई हैं जो आप थोड़ा बहुत ध्यान पे रख सकते हो। मैं आपको अभी जो टीम दिखाऊंगा दो सिचुएशन के हिसाब से दिखाऊंगा, कौन कौन सी सिचुएशन आपको समझ में आएगा, वीडियो टीम को ध्यान से देखना। लेकिन इससे पहले मैं टीम दिखाऊं, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलना और टेलीग्राम चैनल पे ज़रूर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग की फुल टीम जो है वो आपको वहीं पे मिलने वाली है। उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, आप उस लिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके सिवाय भी अगर आप सर्च करेंगे अपने टेलीग्राम के सर्च बार पे at the rate teams four win without space लिख के, तो एक लाख के ऊपर सब्सक्राइब वाला चैनल आपको दिख जाएगा, वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं फ्री में। यहाँ पर आपको टीम्स मिलती रहती हैं, ना सिर्फ क्रिकेट की बल्कि फुटबॉल और बास्केटबॉल जैसे गेम्स की भी। तो अभी एक बार देख लेते हैं ड्रीम इलेवन की टीम। अच्छा, अभी ध्यान से सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन है अगर विक्टोरिया पहले बैटिंग कर रही है, देखो त्रेनामन साढ़े आठ करीब में मिल रही है तो कोई इशू नहीं है इनको स्मॉल लीग में लेने के लिए। एलिसा हीली और रेशल हेनेस को, रेशल हेनेस तो स्पेशली मैं ड्रॉप करूँगा ही नहीं। एलिसा हीली को मैं शायद ऐसे कॉम्बिनेशन में ड्रॉप कर भी दूँ जहाँ पर मैं सोफी मोलिन्यू को रखूँ या उनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाऊँ, लेकिन मैं यहाँ पर सोफी मोलिन्यू को नहीं रख रहा, ठीक है। इनिशियली ध्यान से सुनो, सोफी मोलिन्यू को मैं नहीं रख रहा, तो एलिसा हीली का खतरा जो है सोफी मोलिन्यू ही है, जैसे मैंने आपको बताया। तो सोफी मोलिन्यू फेल तो एलिसा हीली का चल गया, ये एक्सपेक्टेशन है इस टीम में। अभी दो स्पेस जो बचा है हम क्या कर सकते हैं, आप या तो एलिस पेरी को भी ले सकते हो, जिसका सजेशन तो मैं काफ़ी दूंगा आपको कि अगर बैटिंग फर्स्ट होती है विक्टोरिया की तो इनको ज़रूर से ट्राई करना। हाँ, डार्लिंगटन को ड्रॉप कर दो, स्टेला कैम्बेल को ले लो और साढ़े आठ करीब जो बचा हुआ है उसके साथ आप किसी भी प्लेयर को ले सकते हो अपने चॉइस के हिसाब से, ठीक है। तो हमारे पास दो प्रॉपर बॉलर भी आ गई हैं, आप चाहो तो यहाँ पर डार्लिंगटन का भी ले सकती हो, वो वो बैटिंग भी थोड़ी बहुत कर लेंगी, लेकिन आपको एक बॉलर तो और चाहिए ही विक्टोरिया की तरफ से, तो आप यहाँ पे आ, समझ लो व्लामिक को ले लेंगे, तो ऐसा कुछ कर सकते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा कि विक्टोरिया का बॉलिंग जो है मैं थोड़ा सा अंडर एस्टिमेट कर रहा हूँ। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि मैंने यहाँ पर बैटिंग जो है स्ट्रॉन्ग कर ली है न्यू साउथ वेल्स की। मैच का रिजल्ट चाहे कुछ भी हो, लेकिन बैटिंग मेरा यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है न्यू साउथ वेल्स की तरफ से, जहाँ पर मुझे कोई लूप होल नजर नहीं आया है। बॉलिंग से लूप होल नजर आया है, इसलिए मैंने सिर्फ क्रेडिट से भी करा है बस, और कुछ नहीं। और सदरलैंड को क्यों रखा है, क्योंकि अगर बैटिंग फर्स्ट आती है तो इनके पास भी बैटिंग आ जानी चाहिए। वैसे भी अगर आप देखेंगे यहाँ पर बॉलिंग भी मेरे पास है काफ़ी, गार्थ हैं, पेरी हैं, व्लामिक हैं। अगर सदरलैंड बॉलिंग करवाती हैं तो चौथा बॉलर भी हो जाएगा, अगर नहीं भी तो, तो तीन बॉलर तो है ही। अच्छा, तो बैटिंग फर्स्ट टाइम, इसीलिए मैंने मेग लैनिंग को यहाँ पर पहले रखा है। सोफी मोलिन्यू का रिस्क मैंने लिया है क्योंकि मेरे को पेरी मैनेज करना था। अगर आप चाहें तो पेरी को ड्रॉप कर सकते हैं, पेरी को ड्रॉप करने से आपके पास एक क्रेडिट और बच जाएगा और सोफी मोलिन्यू और साथ में यहाँ पर सैमी जो जॉनसन को भी ले सकते हैं स्टेला कैम्बेल के जगह पर। अच्छा, यहाँ पर मैंने विलानी को ड्रॉप करा है ऑब्जर्वेशन के ऊपर बेस करके, लेकिन ध्यान से बार बार सुनो कि ये ऑब्जर्वेशन है, ये ट्रेंड है, ज़रूरी नहीं ये चीज़ हो, ठीक है। और क्योंकि मैंने यहाँ पर पेरी को भी रखा है, सदरलैंड को भी रखा है थोड़े से नीचे बैटिंग को सपोर्ट देने के लिए, इसीलिए मैंने ऊपर से विलानी और मोलिन्यू को हटा दिया है, मतलब ऐसा कुछ, ठीक है। अगर आप विलानी, मोलिन्यू, लैनिंग सबको ले लेते हैं तो अगर समझ लीजिए एक दो विकेट जल्दी गिर गए तो नीचे वाले बैट्समैनों का कोई सपोर्ट आपके पास नहीं होगा, बस यही बात है।
ठीक है। आई होप इस ये समझने में आपको ज़्यादा दिक्कतें नहीं आ रही होंगी। अच्छा, ये कॉम्बिनेशन ध्यान से देख लिया आपने, ये है अगर विक्टोरिया पहले बैटिंग करती है तो यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन आप किसको बना सकते हैं, बहुत बड़ा रिस्क होगा, लेकिन मेरा सजेशन होगा कि आप ट्राई इनको ज़रूर करें, वो है मेग लैनिंग। एलिस पेरी को भी कैप्टन बना सकते हैं, एलिस पेरी को मौका नहीं मिला था पिछले मैच पर, और याद रखना ये इनका पुराना टीम है तो ऐसी कोई बात नहीं है कि मौका नहीं मिला था तो कभी भी मौका नहीं मिलेगा। और क्योंकि ये जो कॉम्बिनेशन है हम टॉप दोनों ओपनर्स को मिस कर रहे हैं, तो एलिस पेरी के पास तो यहाँ पर प्रॉपर मौके आ भी जाने चाहिए, जैसे कि आना चाहिए एना सदरलैंड के पास भी। तो कैप्टन वाइस कैप्टन हम क्या कर सकते हैं, मेग लैनिंग के ट्राई कर सकते हैं, रेचल हेनेस और एलिसा हीली तो है ही, और एलिसा हीली को अगर आप रख रहे हैं तो सोच लेना कि कम से कम चालीस पचास रन अगर वो बनाएंगी तब भी आपके काम पे आएंगी, ठीक है। बीस पच्चीस रन के लिए आप साढ़े दस क्रेडिट नहीं वेस्ट कर सकते, ठीक है। तो ये है कॉम्बिनेशन वन, जहां पर आप विक्टोरिया पहले बैटिंग कर रही है ये एक्सपेक्ट कर रहे हो, लैनिंग के जगह पर या लैनिंग के साथ भी आप पेरी के जगह पर विलानी को ले सकते हो, मतलब ऐसा कुछ, ठीक है, समझ रहे हो आई होप मैं क्या कहना चाहता हूँ। अच्छा, दूसरा कॉम्बिनेशन देख लेते हैं। ये जो है ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की है कॉम्बिनेशन है, और ये है स्ट्रिक्टली बड़ी लीग के लिए। जो मैंने आपको बताया कि अगर आपको न्यू साउथ वेल्स की तरफ से कुछ देखना है, स्मॉल लीग में नॉर्मल सिचुएशन में विक्टोरिया के सपोर्ट में ही टीम बनाना है, ध्यान में समझ लो। लेकिन ये है अगर आप बड़ी लीग खेल रहे हो, कुछ अलग हटके करना चाहते हो, देखो मैंने क्या किया है यहाँ पर। न्यू साउथ वेल्स अगर बैटिंग फर्स्ट करती है तो ये कॉम्बिनेशन ज़्यादा बेटर बैठेगा, क्योंकि तब हमारे पास सारे बैट्समैन तो हो ही गए, और उसके बाद हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ पर विक्टोरिया का बैटिंग कोलैप्स हमें करवाना है अकॉर्डिंग टू हिस्ट्री। हालांकि स्मॉल लीग में बार बार कह रहा हूँ नहीं है, मिनी जीएल तक भी नहीं है, बड़ी लीग खेल रहे हो, मल्टीपल कॉम्बिनेशन बना रहे हो, ग्यारह टीम बना रहे हो, वहाँ पर ऐसा कुछ कर सकते हो। यहाँ पर मैंने क्या किया है, दो जो मेन बॉलर मैंने आपको बताया है जिनके ऊपर मुझे भरोसा है, अगर कुछ करे तो कर सकते हैं, तो वो दोनों को मैंने रख लिया है, सैमी जो जॉनसन और एशली गार्डनर को। बैटिंग से मैंने क्या किया है, विलानी को मैंने ड्रॉप कर दिया है, मेग लैनिंग को ड्रॉप कर दिया है, दोनों ही हिट और मिस को मैंने यहाँ पर मिस कर दिया है। स्मॉल लीग में मैंने आपको दिखा दिया, अगर हिट होती है तो मैंने इसलिए कैप्टन भी बनाने को बोल दिया, लेकिन अगर मैं यहाँ पे कोई बैटिंग कोलैप्स एक्सपेक्ट कर रहा हूँ तो पहले तो मैं इन दोनों को हटाऊंगा। सोफी मोलिन्यू को मैंने क्यों हटाया है, ऑलराउंडर हैं, लेकिन क्योंकि मेरे पास एलिसा हीली हैं तो सोफी मोलिन्यू का जगह नहीं है, और साथ में यहाँ पर पेरी और वारेहम को मैंने रख लिया है क्योंकि ये बॉलिंग के साथ साथ थोड़ी सी बैटिंग भी कर लेती हैं, सेम रीज़न की वजह से मैंने सदरलैंड को रखा है। लॉरेंस स्मिथ सिर्फ क्रेडिट बचाने के लिए, हैना डार्लिंगटन को भी मैंने बॉलिंग से सपोर्ट देने के लिए रखा है। आप क्या कर सकते हैं, पेरी को हटा के मोलिन्यू ले सकते हैं, उसके बाद आपके पास एक क्रेडिट बच जाएगा, उस एक क्रेडिट को लेकर आप या तो वारेहम को ड्रॉप करके लैनिंग को ले सकते हैं, या फिर काफ़ी सारे ऑप्शन हैं जिनको आप ट्राई कर सकते हैं। ऐसे कॉम्बिनेशन में आप एक टीम ऐसा भी बनाइएगा जहाँ पे एलिसा हीली को आप ड्रॉप कर रहे हैं और निकोल फाल्टूम को ले लेना। निकोल फाल्टूम हमेशा जब भी उनको मौका मिला है इस ग्राउंड पे बैटिंग करने का रन बनाया है, लेकिन मौका भी मिलना चाहिए। तो एलिसा हीली को ड्रॉप अगर मैं कर देता हूँ तो मोलिन्यू मेरे लिए ऑटोमेटिकली आ जाएंगी, और मेरे पास क्रेडिट जब आएगा तो मॉली स्ट्रानो।
जिनके इस ग्राउंड पे हमेशा अच्छे रिकॉर्ड हैं और अगर बैटिंग कोलैप्स होता है तो इनके पास बैटिंग आ भी जाएगी। तो निकोल फाल्टू, मॉली स्ट्रानो मेरे पास हैं, सदरलैंड हैं, मॉलीन्यू तो वैसे भी है क्योंकि हिली नहीं है यहाँ पे, एलिस पेरी भी है बैटिंग से सपोर्ट करने के लिए और बैटिंग कोलैप्स हो रहा है तो मेरे तीन जो मोस्ट ट्रस्टवर्थी बॉलर्स हैं उनको मैंने रख लिया है। इस तरह के कॉम्बिनेशन में आपके पास safest captain vice captain choices बन सकती हैं एशली गार्डनर और रेचल हेनेस तो वैसे ही वाइस कैप्टनसी के लिए सही है। इसके सिवाय एलिस पेरी को यहाँ पर भी आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं और रिस्क लेना है तो हैना डार्लिंगटन और सैमी जो जॉनसन को ज़रूर ट्राई करना। स्मॉल लीग के लिए स्ट्रिक्टली मैं मना कर रहा हूँ, ऐसा नहीं करना है। बड़ी लीग में मल्टीपल कॉम्बिनेशन जहाँ पर आप बना रहे हो वहाँ पर ये चीज़ डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, ठीक है। दो टीम ही बनाओ, तीन टीम ही बनाओ ग्यारह में से, लेकिन बनाओ ज़रूर, क्योंकि क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है, एक ही बॉल का मामला है बस। लेकिन स्मॉल लीग में मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा, बार बार मैं कह रहा हूँ, ठीक है। तो ये रही सारी चीज़ें, सारी एनालिसिस। फिर से मैं कहूँगा बड़ी लीग के लिए अच्छी मैच है। स्मॉल लीग में आपको या तो डिफ़ॉल्ट टीम बनानी पड़ेगी या तो रिस्क लेना पड़ेगा, तो दोनों में ही हो सकता है आपका लॉस ही हो, तो इसीलिए बड़ी लीग फिर से ट्राई करो और मुझे ऐसा है कि फिर से आप कुछ अच्छा कर सकते हो। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर ज्वाइन हो जाना अगर आपको इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग की फुल टीम चाहिए तो। तब तक के लिए best luck for this match and good bye for now.